हेलो फ्रेंट्स सक्सेस हब में आप सब का स्वागत है मेरा नाम केशव है चुक्कि आप जानते हैं सिंडिकेट बैंक पियो ने अपनी इस साल एक वैकेंसी निकाल ली है जिसमें 500 सीट है ओके दोस्तों तो 500 सीट है और एक्जाम होने वाली 18 फेवरी को तो आज से फुल यूटिलाइजेशन किया जाए तो मैं आपको इस वीडियो में एक फुल स्ट्राटेजी और प्लान हुए में बताऊंगा तो सबसे पहला मेरा एक टार्गेट होना चाहिए कि हमें इस एक सो, दोसो मा ग्स में कितने मां लाने है ओके तो हमारा सबसे पहला एक स्टुर मार्ग्स होना चाहिए टार्गेट रगेट वन ठाठी प्लस लाने के लिए मैं ऐसे लिए बोल रहा हूँ क्योंकि लास्ट यार की cutoff थी 103 तो 103 थी cut off तो आपको cut off से कम से कम 20 to 25 marks जादे लाने पड़ेंगे 20 to 25 marks प्लस आपको final selection list में अपना नाम लाने के लिए cut off से लाने पड़ेंगे जादे तो 130 plus marks कैसे लाया जाए मैं आपको इस वीडियो में complete एक विस्तार पूर्वा कुरूप से मैं बताने वाला हूँ और कैसे हर section में कितने कितने marks लाने पड़ेंगे ओके दोस्तों तो आप चलते हैं हम लोगो next slide में और देखते हैं कि कैसे कैसे marks हमें किस section में कितने marks लाने है को आप किसी भी रूप में किसी भी section में यूज कर सकते हैं मतलब अगर आप चाहते हैं रिजनी में ज्यादा time use utilize करना तो आप रिजनी में ज्यादा time utilize कर सकते हैं लेकिन आपको total 120 minute ही दिया जाएगा और हम total marks और पेपर कितने है 200 marks के पेपर हैं, तो आपको इस 200 marks में आपकी target इतनी होने चाहिए, 130 plus, ओके तो 130 plus में हमें हमें इस section में कितने-कितने marks लाने हैं, ओके सबसे पहला हमेरा region sharing we out हम की कितने marks लाने हैं, reasoning section में हमारा target 35 plus, ओके, तो 35 plus लाने के लिए कितना time देना पड़ेगा, exact 35 plus मिनट देना पड़ेगा, okay, exact 35 to 35 मिनट, okay, तो मिर्स इसको देखा जाए, तो हमारा ratio क्या है, time to number of questions और time का ratio क्या है, one, okay, approximate one है, okay, तो हमको हर question में एक मिनट देना पड़ेगा, यानि 60 seconds, okay, इससे जादे हम नहीं जै सकते हैं, और ऐसे reasoning में ऐसे बहुत सारे questions है, जैसे मतलब 20 से 25 मास के question है reasoning में, जो आपको within a minute बन जाएंगे, okay, तो आपको इसके लिए घबराने की कोई ज़रत नहीं है, कि हम एक मिनट में कैसे एक question बनाएंगे, okay, और हमारा next section है quantity aptitude, okay, next section है हमारा quantity, तो quantity में हमारा target कितना होना चाहिए, 32, 35 प्लस, okay, तो हमको 32, 35 प्लस मास लाने के लिए हमको कितने time देने पढ़ेंगे, 42, 45 मिनट, okay, तो यहां पे मेरा time जो है, ज्यादा है, number of marks कम है, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि last year का जो paper आया था, उसमें paper कुछ lengthy थे quant के, क्योंकि उस quant के lengthy paper को हिसाब में रखते हुए मैं आपको यह बता रहा हूँ कि number कितने time देने पढ़ेंगे, तो हमारा next section है English, okay, English में हम देख रहे हैं, तो English में हमारा target है 25 to 28, okay, और हमको time देना है 25 to 28 मिनट, okay, तो English का actually problem यह है कि English में आप confident नहीं हो सकते, क्योंकि आपको इतनी surety के साथ आप किसी भी question में किसी भी question को नहीं बना सकते हो, तो आपको number of questions attempt कम लेना है ताकि आपके negative ज्यादा नहीं, okay, तो आप इसलिए मैं आपको 25 to 28 ही बता रहा हूं और time भी इसमें कम देने के लिए बता रहा हूं क्योंकि paper कुछ lengthy होते है ठीक है paper lengthy होते है इसलिए इसमें कम time देना है और एक security, एक average marks लेके आना, okay, general awareness में देखते हैं, general awareness में हमारा बहुत ही scoring होता है, okay, जोस्तों आपको पता है, सब कुछ की general awareness बहुत ही scoring होता है, आप तीन months के current affairs याद कर लिजे, रट लिजे, okay, रट लिजे तीन months के current affairs और आपको उस 35 plus marks लाने से कोई ने रोख सकता, okay, तो आपको इसमें maximum 15 minutes देना, okay, maximum 15 minutes के अंदर आपको general awareness का section complete करना है, okay, तो हम लोग चलते हैं, next section में आप देखते हैं कि हम लोगो section wise में कौन-कौन से topic है, और उस topic को में कौन से ऐसे topic जो कि within a minute बन जाएंगे, okay, तो हम लोग चलते हैं, सबसे पहला topic है reasoning, okay, तो हमार reasoning में target कितना था, 35 plus, okay, तो 35 plus लाने के लिए number of questions कितने होते हैं, 50, okay, और 50 में हमको चाहिए 35, okay, तो 35 plus लाने के लिए हमको सबसे पहला number selective होना पड़ेगा, okay, तो हमको 35 questions select करने पड़ेंगे 15 में से, और उन question को सही बनाना पड़ेगा, okay, selective होना जरूरी है, और type of questions हमको सबसे पहले देखते हैं, तो सबसे पहला coding decoding, silogism, ranking, direction, inequality, blood relation, machine input, output, sitting arrangement, puzzle, data sufficiency, and logical reasoning, okay, सबसे पहले हम लोग देखते हैं silogism, okay, silogism के 5 मास के question आते हैं, ranking direction, ranking direction में 2-3 मास के question आते हैं और आपको ये 2 मिनट के अंदर बन जाएंगे, बहुत ही easy question आते हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं 2-3 मिनट के अंदर बन जाएंगे, okay, inequality में देखें तो पहले question आते हैं 5, okay, लेकिन last year देखा जा तो last year एक भी question inequality से नहीं आया है, okay, तो आप इस साल ऐसा नहीं कर सकते हैं कि इस साल भी नहीं आएंगे, okay, लेकिन आपको कम से कम एक practice कर लेनी चाहिए, okay, next question है blood relation, उससे 2-3 मास के question आएंगे, और IBPS PO, जो कि जो IBPS PO मेंस का exam जो हुआ था इस साल, तो उसमें भी machine input output के question आया थे, okay, machine input output के question आया थे, जो मेंस के exam paper दिये होंगे, उनको पता होगा, okay, तो उसमें से 5 question आया थे, okay, तो ये बहुत ही important है machine input output और आपको ये चार मिनाट वी दीन और 4 मिनाट आपको बना लेने है, okay, sitting arrangement से 5 मास के question आया थे पिछले साल, इस बार भी expect किया जा रहा है कि 5 मास के question आएंगे, puzzle से 10 मास क question आया थे पिछले साल, इस बार भी दो puzzle आएंगे, okay, मतलब दो puzzle आने वाले है, data sufficiency से 5 question आएंगे, okay, ये 5 question data sufficiency बहुत ही easy होता है, आपको 3 से 4 मिनट के अंदर, 3 से 4 मिनट के अंदर बना लेने है, okay, LR से, LR से आते हैं, 10 मास के question, okay, LR से 10 मास के, पिछले साल भी 10 मास के question question आया थे, okay, दोस्तों, तो इस साल भी 10 मास के question एस्पेक्ट किया जा रहे है, okay, तो ये 10 मास के question को आपको within 5 मिनट में attempt कर लेना है, okay, और next है coding decoding, okay, coding decoding से, देखा जाए तो 5 मास के question थे पिछले साल, okay, तो paper lending करने के लिए हो सकता है, कि ये आपको 2 से 3 question दे और 2 मास के question कर दे, okay, तो हो सकता है, तो ये अगर 5 मास के question है, तो आपको 3 मिनट के अंदर बनाने है, 3 मास के question है, तो 2 मिनट के अंदर बनाने, okay, तो आपको ये 35 मिनट के अंदर ये paper finish कर लेना, okay, तो 35 तो 38 मिनट में आप ये paper finish करके आगे बढ़ जाए, okay, इसमें ज्यादा time देने की ज़रूत नहीं है क्योंकि आपको एक हट माख पेपर को एक टाइम डिस्ट्रिबूट करना पड़ेगा, अब चलते हैं हम लोग नेक्स सेक्षन में, नेक्स सेक्षन है हमारा कॉंटिटी अप्टिचूड, तो कॉंटिटी अप्टिचूड में वही फार्मला, तो हमारा टार्गेट कितना है, 35 प्लस, तो इसमें वही फार्मला यूज़ करना है, कौन सा, सेलेक्टिव, सेलेक्टिव होना बहुत ज़री है, क्योंकि इसमें 50 number of questions है, आपको 50 के 50 attempt करने नहीं जाना है, तो इसमें से आपको कितने attempt करने है, 30 प्लस question attempt करने हैं, और secure करने है, 30 प्लस मास, तो इसमें सबसे पहला क्या-क्या topic है, इसमें सब 6 topic है, number series, बहुत ही easy है, approximation, inequality, data sufficiency, data interpretation, miscellaneous, okay, miscellaneous, low-lendy आ जाते हैं, अब lengthy हो गया है, लेकिन easy रहते हैं, अगर attempt करने हैं, तो पहले हम लोगो को पहले कहां से start करना है, ठीक है, हम लोगो, तो सबसे पहले हम लोगो number series से start करना है, ठीक है, number series में 5 questions आते हैं, जिसमें से 3 questions जो है, वो बहुत ही easy होते हैं, पिछले साल, पिछले साल, से इंडिकेट बैंक पीओ में 5 मास के question थे, और यह बहुत ही easy होते हैं, इसलिए इसको तीर मिनट के अंदर ही finish करना है, okay, अगर inequality, inequality में देखा जाए, तो हम को, मतलब inequality से पिछले साल question नहीं आए तो, okay, दोस्ते, लेखिन अगर आएंगे तो 5 मा प्रक्सिमेशन में से कोई एक हैं, okay, data से पांच मास के question आया थे, okay, और इसको आपको 3 से 4 मिनट के अंदर finish करना है, okay, di, data interpretation, okay, data interpretation थोगा लेंदी होते हैं, okay, तो इसमें से 20 मास के question थे, और 4 प्रजल, 4 di आया होते हैं, okay, जिसमें से 2 di जो होते हैं, बहुत easy होते हैं, और आ 2 di जो हैं, उसमें से 1 di attempt केजिए, okay, at least 1 di, मतलब total 3 di आया आपको attempt करना है, okay, तो ये 3 di जो है, उसको आप 7 to 8 मिनट में finish कर लेजिए, okay, attempt करिए, अब miscellaneous, miscellaneous, lengthy हो जाते हैं, okay, इसमें से सबसे पहले word problem आते हो, okay, उनको question समझने में ही 1 minute लग जाते है, okay, उसके बाद आप solve कीजिए, okay, तो इसके लिए आपको इसमें से 15 मास के question आएंगे, और 15 मास के question जो है, उसमें से 5 question जो होंगे, वो आपको रहेंगे, जो कि 6, 7 से 8 मिनट के अंदर बन जाए, okay, 7 से 8 मिनट के अंदर बन जाए, okay, तो total आपको 30 प्लस target करना है, और वो बहुत ही easy target हो सकता है, अ आपको पहले 5 question tough मिल जाए, और उस question में फस जाए, तो आपको सबसे पहले number series attempt कर लेना है, approximation के question मिले, उसको attempt कर लेना है, या inequality के मिले, उसको attempt कर लेना है, फिर data sufficiency attempt कर ले, फिर DIA attempt कर ले, okay, फिर DIA attempt कर लेना है, last में miscellaneous question पर जाए, उसको attempt करें, ठीक है, अब चलते हैं हम हमार next section है क्या English section, okay, दोस्तों, English section में हमको मेरा target क्या है 25 plus, okay, 25 plus लाना है हमको, total number of questions है 15, okay, इसमें भी आपको बहुत ही जरूरी है selective होना, क्योंकि ये English paper, अब आजकल test में बहुत ही lengthy आने लगे है, okay, English बहुत ही lengthy आने लगे हैं, तो हमको इसमें बहुत ही selective हो जाना पड़ है कि type of questions क्या है, reading comprehension, para jumbled, close test, sentence arrangement, fill in the blanks, sentence improvement, odd one out, and sentence connector, okay, तो हमारा reading comprehension है, इसमें से 2 comprehension होंगे, तो 2 comprehension में, एक comprehension में 7 question होंगे, और दूसरे comprehension में 8 question होंगे, तो इसको कैसे बनाए, okay, 7 comprehension, तो इसमें से एक comprehension आपको बनाना ही पड़ेगा, okay, क्योंकि एक comprehension बनाने के लिए आपको time देना पड़ेगा, 7 minute, okay, 7 minute में आपको वो comprehension करना है, okay, एक question को, मतलब एक comprehension को, okay, तो next है para jumbled, para jumbled में 5 mask के question थे, okay, यह आपको 3 minute के अंदर बनाना है, okay, close test, okay, दोस्तो, close test से 5 mask के question होगी है, तो close test, अगर पिछले साल देखा जा तो close test से 10 mask के question आया थे, okay, दोस्तो, तो इस वार मैं expect कर रहा हूँ कि 5 mask के question आयेंगे close test में, और 5 mask के question आयेंगे पैरा jumbled में, last year para jumbled से question नहीं आया थे, okay, तो इस वार मैं expect कर रहा हूँ कि para jumbled में 5 mask के question आयेंगे, और close test में 5 mask के question आयेंगे, okay, तो पैरा close test को आपको attempt करना है 4 minute में, sentence arrangement sentence arrangement में आपको 5 mask के question मिलेंगे sentence arrangement में 5 mask के question मिलेंगे और आपको ये भी बनाने है 4 minute में okay fill in the blanks से 5 mask के question आएंगे okay पिछले साल भी fill in the blanks से 5 mask के question आये थे एक होता है single filler एक होता है double filler पिछले साल आये थे double filler से question okay तो इस बार भी अब expect किया जा रहा है कि devil fillers के ही question आएंगे और वो बहुत ही easy होते हैं in comparison to single filler okay तो अब fill in the blanks में पांच मास के question है और आपको यह attempt करने है three minute में okay sentence improvement okay sentence improvement में देखा जाए तो sentence improvement से आये थे पांच मास के question okay तो पांच मास के question थे तो इस पांच मास को question को बनाने के लिए आपको five minutes दिये जा रहे है okay five minutes दिये जा रहे है word one out okay word one out means हो गया कि एक paragraph दिया जाएगा और paragraph में फिर एक option दिया जाएगा तो उस paragraph में आपको यह determine करना है कि कौन से जो है उस paragraph प्राइफ में त्यॉढसा है या फिर आपको 5 5 आप संसेगे of संस् si लें आपको हर 5 क्लैस सिफ्रेंट लाइज दिय जाएंगे ओके तो उस्स को आपको पटारी के समझना है कि आपको उन में से कौन सा है जो इस सारे सारे संतेंस को मिला दिया जाए तो वो उस पारग्राफ में फिट नहीं होगा और इसके लिए आपको चार मिनट में यह कोशन attempt करने हैं ओके चार मिनट मैकसिमिमम फोर मिनट ही देना है कि आपको फोर मिनट के अंदर वो सब सब कुछ solve करना है फिर है sentence connector यह बहुत ही easy होता है sentence connector दोस्तों तो इसके लिए इसमें से पांच question attempt करना है और इसके लिए आपको है four minute दिया जाएंगे four minute में आपको यह attempt करने है तो हमको आप सबसे पहले देखना है कि पहले कौन से section कौन से topic first attempt किया जाए तो देखा जाए तो reading comprehension एक आप attempt करने starting में ओके reading इसके बाद पार जम्र या close test में से कोई एक दोनों attempt कर ले ओक है फिल इन दा ब्लैंक से अटेम्ट कर ले उसके बाद ओके उसके बाद sentence connector attempt कर ले ओके sentence connector उसके बाद sentence improvement odd one out और sentence arrangement ओके sentence sentence arrangement easy होते हैं दोस्तो sentence arrangement in comparison to odd one out and sentence improvement इसके comparison में easy होते हैं इसलिए आप sentence का arrangement को पहले attempt करें ओके दोस्तों तो हमारा इसमें time कितना था 25 to 28 minute था और हमको इसमें target मिला है 25 plus ओके इच मतलब हर question को एक minute देना है तो मैंने आपको बताई ही दिया कि हर question को कैसे है कि हर question में कितने time देना है तो आपको उस तरीके से अगर आप देखे हर से और मैंने reasoning का भी बता है क्वाइब भी बताए ओके तो अगर इस तरीके से आप करेंगे तो आपको 135 130 plus marks अराम से easily score कर लेंगे ओके लेकिन यह बोलना बहुत ही easy है ओके दोस्तों मैं मानता हूं बहुत ही easy है लेकिन इसको achieve करने के लिए आपको practice करना पड़ेगा ओके प्रैक्टिस कीजिएगा आप test दीजिए ओके test दीजिएगा तो आपको यह बहुत ही easy लगने लगेगा जैसा मैं easily बोल रहा हूं ओके दोस्ते